बिहार विधानसभा में भारी हंगामे के बीच BJP विधायक को मार्शलों ने हाथों पैरों से उठाकर सदन से बाहर फेंक दिया। आपको लग रहा होगा कि मार्शल या फिर कि स्पीकर ऐसा कैसे कर सकते हैं, बड़ी ही नाइंसाफी हो रही है। लेकिन जब हम आपको बताएँगे कि BJP विधायक ने क्या करतूत कर दिखाई है, वो भी सदन के अंदर, तब आपको पता चलेगा कि ये लोग कितने संस्कारी हैं और उसी के साथ सदन का कितना सम्मान करते हैं। तो क्या हरकत की है BJP विधायक ने, वो बताने से पहले आपको वीडियो दिखाते हैं। आप वीडियो अपनी फुल स्क्रीन पर देखिए। आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरीके से BJP विधायक जीवेश मिश्रा को बाकायदा ससम्मान चारों तरफ से पकड़कर मार्शल सदन से बाहर लाते हैं और सदन से बाहर लाकर सड़क पर रख देते हैं। विधायक जी बेचारे चिल्लाते रहते हैं, लेकिन उनकी कोई सुनने वाला नहीं है। जैसे ही सदन से बाहर आते हैं वैसे ही माइक लग जाते हैं और विधायक जी चीखने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं। तो सदन से बाहर निकलने के बाद क्या कहना है BJP विधायक का, पहले उनका ये बयान ध्यान से सुनिए, फिर उसके बाद आपको बताते हैं कि सदन के अंदर विधायक यानी कि बीजेपी के विधायक, संस्कारी विधायक आखिर क्या कर रहे थे कि उन्हें बाहर इस तरह से निकाला गया है। तो आप देख सकते हैं कि BJP विधायक चीख चीख कर, चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं कि देखिए विपक्ष के साथ कैसा व्यवहार हो रहा है, लोकतंत्र में क्या हो रहा है। जब दिल्ली में सदन के बाहर जब जेपीसी की मांग करता है विपक्ष, तब कांग्रेस समेत जैसे विपक्ष को गिरफ्तार किया जाता है, छावनी में तब्दील कर दिया जाता है, तब इन्हें लोकतंत्र नहीं दिखाई देता, तब विपक्ष के साथ कैसा व्यवहार हो रहा है नहीं दिखाई देता। लेकिन जब खुद पर बात आती है तो देख सकते हैं कि कैसे दुहाई देते हुए नजर आते हैं। इसी के साथ हिंदुत्व का कार्ड भी खेला है। BJP विधायक जीवेश मिश्रा कहते हुए नजर आते हैं कि हिंदुओं का अपमान हुआ है, हिंदुओं को मारा गया है, हिंदुओं को पीटा गया है, हिंदुओं के खिलाफ दंगे हो रहे हैं, बिहार हिंदुओं के लिए सुरक्षित नहीं है, इसके लिए मैंने जवाब मांगा था, इसी वजह से मुझे बाहर निकाला गया है। लेकिन आपको बता दें कि जो BJP विधायक कह रहे हैं, वो असली वजह नहीं है जिसके लिए इन्हें ससम्मान सदन से बाहर फेंका गया है। असल वजह क्या है, सुनिएगा। खबर देखिएगा द भारत नाउ की। इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखते हैं कि बुधवार को बिहार विधानसभा में बीजेपी के नेताओं ने वेल में टेबल पलटने की कोशिश की, जिसके बाद स्पीकर ने मार्शल बुलाए। BJP विधायक जीवेश मिश्रा को मार्शल उठाकर बाहर ले गए। तो बाहर आकर क्या बता रहे हैं कि मुख्यमंत्री से जवाब मांगा था, इसलिए बाहर निकालकर फेंक दिया है। विपक्ष के साथ अच्छा व्यवहार नहीं कर रहे हैं, लेकिन खुद अंदर क्या कर रहे थे आप देख सकते हैं। इस खबर में साफ लिखा हुआ है कि टेबल पलटने की कोशिश की गई। तो ऐसा माहौल पैदा हो गया कि लड़ाई झगड़ा हो जाए। ऐसे में स्पीकर जब गुस्से में आए तो BJP विधायक को मार्शलों से बाहर फेंकवा दिया गया। खबर देखिएगा नवभारत टाइम्स की, इसमें लिखा हुआ है कि हिंसा पर बिहार असेंबली में हंगामा, आप लोगों को हो हो करने की ट्रेनिंग मिली है क्या? स्पीकर का माथा गरम। तो स्पीकर काफी गुस्सा गए, कहने लगे लगातार हो हो कर रहे हो, चिल्ला रहे हो, नारेबाजी कर रहे हो, इसी की ट्रेनिंग लेकर आए हो क्या? इसमें देखिएगा खबर में लिखा भी हुआ है कि बिहार विधानसभा के बजट सत्र का आज यानी 5 अप्रैल को आखिरी दिन है, लेकिन आज भी सदन में जबरदस्त हंगामा देखने को मिला। जैसे ही बिहार विधानसभा की कार्रवाई चालू हुई, वैसे ही नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने विधानसभा में कहा कि आज कार्रवाई का अंतिम दिन है। हमारी तरफ से कई गंभीर मुद्दे उठाए गए, लेकिन सरकार ने उन पर कोई संज्ञान नहीं लिया। इसके बाद रामनवमी पर सासाराम और नालंदा में उपद्रव हुआ और सरकार पूरी तरह से लापरवाह रही। बिहार सरकार हत्या, अपहरण और रंगदारी की घटनाओं को रोकने में विफल रही। तो जब तक खुद सत्ता पर काबिज थे तब तक तो मंगल राज चल रहा था, लेकिन जैसे ही सत्ता से बाहर हुए वैसे ही कैसे जंगल राज चलने लगा है, आप देख सकते हैं। आगे सुनिए, इसमें लिखा है कि इस दौरान विधानसभा अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी ने बीजेपी को विधायकों को बोलने से रोका, क्योंकि इतनी ज्यादा नारेबाजी हो रही थी, इतनी ज्यादा धक्का मुक्की हो रही थी कि माहौल दंगे जैसा हो गया था। इसमें लिखा है कि बीजेपी का विधानसभा में जबरदस्त हंगामा, जब स्पीकर अवध बिहारी चौधरी ने बीजेपी विधायकों को बोलने से रोका तो बीजेपी के सदस्य हंगामा करते हुए वेल में पहुंच गए। इस दौरान बीजेपी के सदस्य नीतीश सरकार के खिलाफ नारेबाजी करने लगे और वेल में हंगामा करने लगे। तब विधानसभा अध्यक्ष ने मार्शलों से कहा कि एमएलए के हाथ से पोस्टर ले लें। बिहार शरीफ और सासाराम में भड़की हिंसा पर सदन में सवाल उठाने पर BJP विधायक जीवेश मिश्रा को मार्शलों ने सदन से बाहर फेंक दिया गया।
आपको बता दें कि सिर्फ़ सवाल नहीं उठा रहे थे, हंगामा कर रहे थे, टेबल पलटने की कोशिश कर रहे थे। हम आपको पहले ही खबर दिखा चुके हैं कि सदन के अंदर क्या कुछ हो रहा था। उनको सदन से बाहर निकालने के आदेश स्पीकर अवध बिहारी चौधरी ने ही दिए थे। तो स्पीकर की तरफ़ से इसके बाद आदेश दिया गया, जब हंगामा इतना ज़्यादा बढ़ गया तो स्पीकर की तरफ़ से आदेश दिया गया कि BJP विधायक को बाहर निकाला जाए। बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं हुए, तब मार्शलों ने उन्हें उठाया और सदन से बाहर लाकर रख दिया। फिलहाल आपको बता दें कि जो बिहार में रामनवमी के मौके पर दंगों की बात कर रही है भारतीय जनता पार्टी, उसको लेकर जेडीयू का कहना है कि ये दंगे किसी और ने नहीं बल्कि बीजेपी ने ही कराए हैं। जब से सत्ता से बाहर हुए हैं तब से ऐसी ही बौखलाहट निकलकर सामने आ रही है। गृह मंत्री अमित शाह बिहार में दौरा करने वाले थे, पता चल गया कि कुर्सियाँ खाली पड़ी हुई हैं, इसलिए अपना दौरा कैंसिल कर दिया और अब हवाला दे रहे हैं कि बिहार में दंगे हो रहे थे, बिहार में जबकि ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था। खबर देखिएगा एबीपी की, इसमें भी लिखा भी हुआ है कि बिहार वॉयलेंस, विपक्ष के हमलों पर जेडीयू अध्यक्ष ललन सिंह बोले, हमने आठ घंटे में कंट्रोल किया दंगा, अब बीजेपी वाले करवा रहे हैं। गृह मंत्री की सभा रद्द होने की वजह से विपक्ष की आलोचना का सामना कर रही सरकार का बचाव करते हुए ललन सिंह ने कहा कि इसके लिए सरकार नहीं, खुद बीजेपी वाले जिम्मेदार हैं। तो जेडीयू का कहना है कि जो अमित शाह का दौरा रद्द हुआ उसके बाद उन्होंने हवाला दिया कि दंगे हो रहे हैं और धारा 144 लगाई गई है। जब हमने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, उसके बाद से बीजेपी ने दंगों जैसी स्थिति को पैदा कर दिया है। जेडीयू का कहना है कि फोर्स को लगाया गया और ये जो दंगे कराए जा रहे हैं इसके पीछे किसी और का हाथ नहीं बल्कि बीजेपी का हाथ है। फिलहाल आपको बता दें कि लगातार सदन में बवाल मचा हुआ है। अभी 24 मार्च को ही तस्वीरें निकलकर सामने आई कि सदन में फोर्स तक को बुलाना पड़ा। आप तस्वीरों में देख सकते हैं, ये अपने आप में ही ऐतिहासिक तस्वीरें हैं। ऐसा पहली बार हुआ होगा कि किसी सदन के वेल में फोर्स को बुलाना पड़ा। हंगामा इतना ज्यादा बढ़ गया BJP विधायकों की तरफ से कि इस तरीके से कंट्रोल किया गया। तो बिहार विधानसभा में क्या कुछ हो रहा है आप देख सकते हैं। जब से सत्ता से बाहर हुए हैं तो किस तरीके से बौखलाहट निकलकर सामने आ रही है, आप साफ तस्वीरों में देख सकते हैं। फिलहाल इन तस्वीरों पर आपका क्या कहना है, इस कथित बौखलाहट पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। मैं प्रियंका, आप देख रहे थे online news india. फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।